कोई भी सब्ज़ी हो, सबका बनाने का तरीका अलग अलग होता है और अगर सब्ज़ी टेस्टी बनी है तो भूख अपने आप ही लग जाती है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ रामफली की बहुत ही डिफरेंट और टेस्टी सब्ज़ी और साथ ही साथ 10 मिनट में बनने वाली एकदम गाढ़ी मज़ेदार गाजर की खीर। Hi everyone, welcome back to my cooking blog. तो फ्रेंड्स चलिए बनाते हैं रामफली। तो रामफली को मैंने अच्छे से धो लिया है और जैसे सेम के रेशे इस तरह से निकालते हैं, बिल्कुल वैसे ही इसके रेशे हमें निकाल लेने हैं। ये देखेंगे इस तरह की एक स्ट्रिप या रेशा जो होता है वो निकालना है। और अगर रामफली थोड़ी सी बड़ी है ना तो उसे बीच से तोड़ भी लें। तो जैसे यहाँ पे मैंने रेशे निकाल दिए इसके और अब इसे बीच से इस तरह से तोड़ लेंगे। लेकिन अगर छोटी रामफली है तो उसे तोड़ने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने लिया हुआ है एक प्याज, उसे बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, रामफली को बाकला भी बोलते हैं और इसके अंदर आयरन, कैल्शियम, प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है। तो यहाँ पे तीन छोटे साइज़ के टमाटरों को मैंने चॉप कर लिया है। आप बड़े साइज़ के ले रहे हो तो दो ही लें और एक बड़े साइज़ का टमाटर मैंने इस तरह से बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। और अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ तीन आलू और आलू के छिलके मैंने नहीं निकाले हैं, इन्हें अच्छे से साफ़ कर लिया है और इस तरह से राउंड शेप में मैं इसे कट कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे आलू को मैंने कट कर लिया है और चलिए अब रामफली की सब्ज़ी यानी बाकला की सब्ज़ी बना लेते हैं। तो सबसे पहले एक कढ़ाई में डाल देंगे Oil और जैसे ही Oil गर्म हो जाए इसमें स्लाइस किए हुए आलू डाल देंगे। अब आलू को हमें थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे करीब दो से तीन मिनट तक आलू को हाई फ्लेम पे फ्राई कर लें और जैसे ही आलू थोड़े से कुक हो जाएं और फ्राई हो जाएं उसमें हम इस रामफली यानी कि बाकला को ऐड कर देंगे और इसे भी करीब दो से तीन मिनट तक आलू के साथ फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे ये दोनों ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, तो बस इसे निकाल लेंगे और फिर से कढ़ाई में थोड़ा सा Oil ऐड करेंगे और Oil के गर्म होते ही उसमें मैं ऐड करूँगी एक टीस्पून के आसपास साबुत जीरा, एक चौथाई टीस्पून हींग और एक टीस्पून ऐड कर रही हूँ मैं अदरक लहसुन का पेस्ट। इन्हें हम थोड़ा सा भून लेंगे और अब यहाँ पे मैं ऐड करूँगी बेसन। तो यहाँ पे करीब डेढ़ टेबल स्पून मैं ऐड कर रही हूँ बेसन और इसे भी एक मिनट तक भून लेंगे। बेसन के भुनने के बाद इसमें ऐड करेंगे बारीक कटे हुए प्याज और प्याज को भी हमें कलर चेंज होने तक भून लेना है। अब यहाँ पे प्याज भुन चुके हैं तो इसमें मैं ऐड कर दूंगी बारीक कटे हुए टमाटर और टमाटर को हमें अच्छा सॉफ्ट होने तक पका लेना है। तो यहाँ पे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए इसलिए मैं इसमें एक टीस्पून नमक ऐड कर रही हूँ तो जब तक टमाटर सॉफ्ट हो रहे हैं, यहाँ पे मैं ले रही हूँ करीब तीन से चार बड़े चम्मच दही। दही खट्टी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, इसे हम अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। और इसमें मैं ऐड करूँगी कुछ मसाले तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है एक टीस्पून हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, आधा टीस्पून तीखी लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक teaspoon kitchen king masala powder. इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो बस यहाँ पे इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और अब यहाँ पे टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं तो इसमें ये दही और मसालों वाला पेस्ट ऐड कर देना है। दही जब भी ऐड करें तो गैस की फ्लेम लो पे होनी चाहिए, नहीं तो दही फट जाएगी। और यहाँ पे दही ऐड करने के बाद मसालों को हमें Oil रिलीज़ होने तक कुक करना है। तो मसाले Oil जल्दी रिलीज़ करें, इसके लिए एक मिनट में लिड लगा के इसे कुक कर लूँगी। तो यहाँ देखिए एक मिनट बाद ही कैसे मसालों ने Oil रिलीज़ करना शुरू कर दिया है। तो अब इसमें फ्राई किए हुए आलू और बाकला यानी कि रामफली ऐड कर देंगे और मसालों के साथ इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी मैं ऐड कर रही हूँ। हमें वैसे तो इसको लटपटा बनाना है, लेकिन इसके लिए थोड़ा सा पानी ऐड करना ज़रूरी है ताकि मसाले जले नहीं। अब यहाँ पे मैं इसमें ऐड करूँगी कसूरी मेथी। तो मैंने यहाँ पे ली हुई है करीब एक टेबल स्पून के आसपास कसूरी मेथी और क्रश करके कसूरी मेथी मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ। आलू और बाकला को फ्राई करते टाइम वो लगभग 50 परसेंट कुक हो चुके हैं। तो यहाँ पे 50 परसेंट और कुक करने के लिए इसे पाँच से सात मिनट के लिए लिड लगा के हम पका लेंगे। और दूसरी तरफ़ मैंने लिए हुए हैं तीन गाजर, इन्हें मैं ग्रेट कर लूँगी। तो बिल्कुल लाल वाली बढ़िया गाजर मैंने यहाँ पे ली है। यहाँ पे गाजर को मैंने ग्रेट कर लिया है और कढ़ाई में मैं डाल दूँगी करीब एक बड़े चम्मच देसी घी। और इसमें ऐड कर दूँगी मैं ग्रेट किया हुआ गाजर। और गाजर को करीब तीन से चार मिनट तक हमें भून लेना है। तो यहाँ पे घी के अंदर गाजर को मैंने तीन से चार मिनट भून लिया है। अब यहाँ पे मैंने 300 ग्राम गाजर ली थी। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 750 ml दूध। तो यहाँ पे 750 ml मैंने दूध ऐड कर दिया है और अब इसमें बॉयल आने देंगे। तो जब तक इसमें बॉयल आ रहा है, चलिए सब्ज़ी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे सब्ज़ी हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है, अच्छे से Oil भी रिलीज़ कर दिया है और अच्छे से आलू और बाकला दोनों ही पक चुके हैं। तो बस इसमें बड़े साइज़ का जो टमाटर मैंने काटा हुआ है, वो ऐड कर दे रही हूँ। और इस टमाटर को भी थोड़ा सा सॉफ्ट होने देंगे, इसके लिए एक मिनट के लिए मैं लिड लगा के इसे पका लूँगी। बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है इस टमाटर को, क्योंकि इस टमाटर से ही ये सब्ज़ी देखने में बहुत ही अच्छी लगेगी।
तो बस यहाँ पे ऊपर से थोड़ी सी चॉप की हुई हरी धनिया मैंने ऐड कर दी है और हमारी बाकला यानी रामफली की सब्ज़ी बनके तैयार है। है ना ये दिखने में ही कितनी मज़ेदार। रामफली की सब्ज़ी बनके तैयार है और यहाँ पे जो गाजर की खीर मैं बना रही हूँ उसमें भी उबाल आ चुका है। तो बस इसे तीन से चार मिनट और उबालेंगे, इससे ज़्यादा नहीं, सिर्फ तीन से चार मिनट और उबलने देंगे। अब इस खीर को जल्दी गाढ़ा करने के लिए इसमें मैं ऐड करूँगी custurd powder. तो दो टेबलस्पून custurd powder में मैंने पानी ऐड कर दिया है और इसका एक स्लरी यानी कि घोल बना लेंगे। तो यहाँ पे custurd powder की स्लरी बना ली है और इसे अब हम ऐड कर देंगे गाजर वाली खीर में। तो आप यहाँ पे कंडेंस Milk के साथ भी इस खीर को बना सकते हैं या फिर आप Milk पाउडर ऐड करके बना सकते हैं। अगर आप custurd powder पसंद नहीं करते हैं या नहीं ऐड करना चाहते हैं तो बस दो मिनट इसे और अच्छे से पकाएंगे और ये देखिए खीर बिल्कुल बनके तैयार है। गैस को ऑफ कर देंगे और यहाँ पे मैं ले रही हूँ कुछ काजू और बादाम, जिन्हें मैं बारीक चॉप कर ले रही हूँ। तो यहाँ पे काजू बादाम को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है। पैन में डाल देंगे थोड़ा सा देसी घी। तो यहाँ पे मैंने एक टेबलस्पून देसी घी डाल दिया है और इसमें इन ड्राई फ्रूट्स को हमें फ्राई कर लेना है। तो काजू बादाम को डाल के थोड़ा सा फ्राई करेंगे, साथ साथ थोड़ा सा किशमिश भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अब यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करने के बाद सबसे पहले खीर में मैं ऐड कर रही हूँ देसी खांड। तो मैं यहाँ पे शुगर नहीं ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो शुगर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे करीब पाँच टेबल स्पून देसी खांड ऐड की है। साथ ही साथ मैंने ऐड कर दिया है फ्राई किया हुआ ड्राई फ्रूट्स। इन सारी चीज़ों को कर लेंगे मिक्स। तो एकदम थिक बढ़िया सी 10 मिनट में गाजर की खीर बनके तैयार है। तो बाकला यानी रामफली की सब्ज़ी को आप पराठे के साथ, रोटी के साथ कैसे भी खाएं, बहुत ही मज़े की लगती है। तो बहुत ही लटपटी और मज़ेदार बनती है ये बाकला यानी रामफली की सब्ज़ी। और साथ ही साथ गाजर की खीर का कॉम्बिनेशन भी इसके साथ बहुत ही मज़ेदार है। तो आपको आज की मेरी ये लंच थाली की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, साथ ही साथ मुझे कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की मेरी वीडियो कैसी लगी। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.